तो गाइव पेस है आप लोग के सामने ओल न्यू फोक्सवागन वर्श्यूज्ज इसके अंदर ना दो विरेंट साते हैं एक तो आता है डाईनमिक लाइन और एक आता है परफॉर्मेंस लाइन जो इसका डाईनमिक लाइन वेरिंट आता है वो 1 लीटर के इंजन के साथ आता बट इसरो अपने पैट्रोल इंजन के साथ ही एविलेवल होती है और जो इसका पर्फॉर्मेंस लाइन वेरियंट है 1.5 लिटर का इंजन आता है उसके अंदर और वह सिर्व आप लोग को उटमेटिक रांस्पिसिन मिलता है जो की 7DSG के गेर के साथ में आता है तो गाड़ी का रिव्यू इसके की फॉप से स्टार्ट करते हैं तो इसके अंदर आप की देखोगे तो कुछ इस तरह ही मिलती है लोग अनलोग और इसकी टेल गेट को उपन करने के लिए ये ही की इसके अंदर में एवी लेवल होती है जैसे आप इस गाड़ी की लुक देखोगे तो भाई काफी बहतरीन सी बना रखे और पर्टिकुलरली जैसे इसका जो ये बिल्यू कलर है और पिछे एक रैडी कलर खड़ा हुआ है तो ये देखने में काफी अच्छी लगते हैं कि क्या के चीज़े इसके अंदर एवी लेवल हो जाते हैं तो लुकत भाई मैंने बता दिया बहुत बड़ी असी है और जिसे बोनट की लैंट भी दे रखे अच्छी बड़ीस दे रखे तो प्रोपर एक जो सैडान वाली फीलिंग है न मस्त वाली सैडान वाली आप लोग बड़ जो गाड़ी की फोग लाइट है वो आप लोग को हैलोजन वाल्प के साथ में एवी लेवल होती है यहाँ पर प्यानो ब्लैक फिनीज का यूज दिया हुए क्रोम लाइन का भी जो है यूज देखने को मिल जाएगा ओगे न गाड़ी में कोई भी पार्किंग सेंसर एवी लेवल नहीं होते हैं और जो ग्राउंड की लेंस है वो भी आप लोगो गाड़ी में बिल्कूल ठीकठाक मिल जाता है और इस गाड़ी में क्या है आप लोगो गोडी एर के टायर मिलते हैं शिरफ फ्रेंट में ही बिष्ज ब्रेक एविल होता है पिछे की बाट लं बिल्कुल बढ़िया है और जो ओर भी है इसके इलेक्ट्रिकली अडजेस्टेवल एंड डिट्रेक्टिवल दोनों फूंसिन के साथ में एविलेवल हो जते हैं एकर गाड़ी को मैं ओफ करता हूं यह रहे गाड़ी ओन हो गई अभी मैंने इसको किया ओफ ओफ नहीं हुई यार अब ओगी है गाड़ी ओफ इसके इंडिकेटर्स ओफ करते हैं और यहां से लाइट्स को जो है ओफ करते हैं एकर गाड़ी को लोक करते हैं तो जैसे गाड़ी को लोक करते हैं तो जो इसके और open हो जाते हैं और जैसे विंडोग निचे देखोगे तो chrome line का भी उज़ देखने को मिलेगा यहाँ पर piano black finish का यूज़ किया हुआ है sun roof भी जो है आप लोग को इस variant में एविलेवल हो जाती है piano black finish के साथ ही जो है इसके आप लोग को shark finn का antenna एविलेवल होता है पिछे आप लोग को defogar मिल जाता है और जो tail light है भाई वो भी गाड़ी की काफी cool सी लगती है देखने में वर्चूज की बैजिंग TSI जो particular engine है उसकी बैजिंग दे रखी है जो है camera की placement यहाँ पर दियूई है और जो parking sensors हैं वो तकड़ास दे रख है और जो गाड़ी की length है और जो width है वो सही से मिल जाती है तो इस वज़े सिक है cabin के अंदर भी और जो boot space है वो काफी अच्छा सा इसके अंदर में available होता है और spare wheel की placement जो है यहाँ निच्चे की तरफ में दी गई है और जो इसका दी गई है जो कि बाहर से ही ऐसे दबाने से open हो जाती है अभी गाड़ी का interior में बात करते हैं कि क्या की सिज़े मिलती है तो यहां से start करते हैं चारू power window के switches जो है दे रखे हैं और जो driver side window और top and down function के साथ मिलता है और बाकि जो कोई भी switches है वो top down के साथ नहीं है यहाँ पर leather का work क्या हो है सिरफ यहाँ पर और बाकि हर एक जगाया पर जो है hard plastic का आप लोग को use देखने को मिलेगा जो lock and lock के लिए switch है यहाँ पर दिया हुआ है door handles की quality बहुत जबरतसी मिलती है quality भाई गाड़ी में बहुत तकड़ी सी है leather की seat पोल्ष्टी जो है गाड़ी मिल जाती है height adjustable seats जो है इसके अंदर एविलेवल हो जाती है और जैसे यहाँ पर देखोगे तो यह light के लिए control दे रखा है इसमें और cruise control जो है वो इस साइड में दे रखे हैं और यह दे रखे हैं इसके वाइपर के control और इस साइड में दे रखे हैं इसके indicator के control light के थे वो इस साइड में थे और touchscreen का response जबर दस्त इसके अंदर मिलता है 10-inch की इसके अंदर touchscreen display आती है बहुत तकड़ा सा है android auto apple carplay की connectivity मिल जाती है और single zone ही इसके अंदर climate control आप लोगों मिलता है wireless charging जो है गाड़ी में भी गाड़ी में मिल जाती है जिसके size काफी size मतलब ठीक है गाड़ी के इसाब से बिल्कुल ठीक सा मिलता है और हर एक जगाए पर उपर निचे यहाँ पर कहीं पर हर एक जगाए पर hard plastic के इसके अंदर use देखने को मिलेगा जो गाड़ी के IRVM है वो electrochromic मिलते है आप लोगो और जो sunroof है भाई ठीक है गाड़ी के इसाबस देखे जाए ना बिल्कुल ठीक opening इसके अंदर हो जोती है तो मज़ाएगा भाई इस गाड़ी को drive करने में sunroof खोल के एक नमबर चलाने में एक नमबर मज़ाएगा पैसेंजर साइट साइट में सिर्फ टिकट होल्डर दिया हुए और ड्राइवर कंट्रोल होते हुँ या से dave देखो मैं इसे कंट्रोल करने लग राओ चानों और यहां से 語ता हुए रोग यह सारी देखो होगे ना यह आप को हवा मंधितरल में बार करने किया और पान एवि लेवल होता है पहले तो मैं पूरा उपर कर लेता हुँ अगर इस गाड़ी में comfort की बात की जाए तो भाई देखो visibility बगएरा बहुत जादा अच्छी सी आ जाती है पूरी seat को उपर करने के बाद ना तो भाई ऐसा से मैसूस होता है कि जो head उपर touch होगा बाकी थोड़ा से निच्छे करके चलाएंगे न तो भी एक comfortable सी position है और जो visibility बगएरा है वो भी गाड़ी में काफी अच्छी सी आ जाती है और जो डोर को बंद करते है न भाई सब क्या quality की से आवाज आती है इसके अंदर से बहुत तकड़ा से लगता है तो गाड़ी को drive है अब लोग को होरण होता है अभी गाड़ी की second row में comfort की बात करते है कि कैसा क्या होता है देखो फर्स्ट रोगी जो driver side seat थी मैंने से हग सा कर रहे हैं तो एक number की मज़े से आ रहे हैं दो बंदे तो गाड़ी के अंदर बहुत ही ज्यादा comfortable होके बैठ जाएंगे तीन इसके अंदर adjustable headrest है armrest भी है isofix seats भी है और armrest भी दो cup holders मिल जाते हैं और यहां पर देखोगे तो आप लोग को एर के वेंट मिल जाते हैं दो सी टाइप इसके अंदर शोकिट्स भी दे रहे हैं speaker की placement Twitter एंड यहां पर आप लोग को जो है बोटल करने के लिए holder मिल जाता है LED में जो है reading lamps में आउपर की तरफ में एवी लेवल हो जाती है overall भाई यह है second row का जो comfort है न बहुत ही जादा बहतरी इसके अंदर मिलता है और जो हम है पहले फॉक्स को इन गाडियम के रहता था जो हम पें जड़ा उठा हुआ रहता था था तो इतने comfortable सी position निया आती थी बट इसमें हम पें काफी निच्छ से नि और बाकी गाड़ी में उतरने में और बैठने में सहत कोई भी दिखरते नहीं आती है सेडान क्लासा थोड़ा से तो आप लोगों इन चीजों में देखना पड़ेगा कि उतने में बैठने में दिखरते आती है तो गैस है पैट्रो च tuvo टर्षांज जो की 114 भी एचप ए اट 178 NM का टॉर्क जो है प्रडिउस करता है सेम जो इंजन है टाइगून वाला ही इसके अंदर उठाके फिट कर दिया गया है तो वाइस ठीक है यह सब कुस्त आज की वीडियो में अगर आप फोक्सवागें को गाड़ी पर्चेस करने चाते हैं तो डिलर्शिप के पर नीचे स्क्रिन पर आरोंगे फोक्सवागें की कोई भी गाड़ी यां गुड़गाओं में अगर आप लेना चाते हैं तो यहां पर कॉंटेक्ट कीजिए टेक केर वाइन थेंक यू सो मच